QADCAMs Tutorial QADCAMs Tutorial में आपका स्वागत है आज हम देखेंगे variable age fillet क्या होता है या variable size fillet क्या होता है तो हम fillet पे click करते हैं हमने last time constant size और face fillet देखा था, आज हम देखेंगे variable size क्या होता है variable size मतलब हर area में एक अलग-अलग radius तो चलो हम पहले एक item to fillet, एक fillet select करते हैं, हमने देखो, जैसे ये select किया, इसमें कई points आ गए, 1, 2, 3, ये बीच में 3 points है, और corner के दोनो, अब हम radius define करेंगे, हम कहीं से भी शुरू करते हैं, bottom से 5 mm radius, इसके बाद, इस point को select कीजिए, तो ये point यहां पूछेगा radius, unassigned, 5 mm, अब उसके बाद, उपर वाले point पे click कीजिए, तो यहां आएगा radius, 10 mm, उसके बाद उसके उपर वाले point पे आप जाएए, click कीजिए, 5 mm, उसके बाद आखरी point, 5 mm, तो अब हमने हर age पे अलग-अलग radius defined किया, इसे ही कहते हैं variable size fillet, हर age पे अलग radius, अब आप चाहें तो ये number of instant बढ़ा भी सकते हैं, यहां पे देखिए, number of instant, आप चाहें तो इसको 4, 5, जितने भी number of instant देना चाहें, आप बढ़ा सकते हैं, हमेशा इसे smooth transition ही रखिए, ताकि ये proper proportion में रहे, तो इसे कहते हैं variable transmission, और variable size fillet, ओके, तो ये देखिए, हर एक age पे एक अलग radius है, यहां एक अलग radius है, यह देखिए, यहां एक अलग radius है, यहां आपको दिखाएगा, R10, यहां एक अलग radius है, यहां भी अलग radius है, तो इसे ही कहते हैं variable size transmission, उमीद करते हैं ये video आपको पसंद आया होगा, धन्यवाद,